दोस्तों, आज यानी 30 अगस्त को मोदी सरकार ने सरकारी बैंकों को लेकर एक बड़ा ऐलान किया है। मोदी सरकार की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने सरकारी बैंकों पर बड़ा ऐलान करते हुए कहा है कि कुछ सरकारी बैंकों का आपस में विलय किया जाएगा, यानी कि 10 बड़े सरकारी बैंकों को मिलाकर चार सरकारी बैंक बनाए जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं learn sabkuch और मैं हूं आपका दोस्त mohit gaur. चलिए जानते हैं सरकारी बैंकों के विलय के बारे में और अधिक जानकारी। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से मेरी अपील है कि वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और सब्सक्राइब के पास में घंटे आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको समय पर और पहले पहुंचे। साल 2017 में पब्लिक सेक्टर के 27 बैंक थे, लेकिन पिछले दो साल में पीएसयू यानी पब्लिक सेक्टर के बैंकों की संख्या 27 से घटकर 12 हो गई है। इसका मतलब है कि मोदी सरकार ने दो साल में 15 सरकारी बैंकों को दूसरे बैंकों में विलय कर दिया है। देश के खस्ताहाल सरकारी बैंक ढांचे को दुरुस्त करने के लिए केंद्र सरकार इससे पहले भी कई सरकारी बैंकों का विलय कर चुका है। इससे पहले साल 2017 में मोदी सरकार ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि एसबीआई के पांच सब्सिडियरी बैंकों को भारतीय स्टेट बैंक में विलय कर दिया था। इन पांच सब्सिडियरी बैंकों में State Bank of Bikaner and Jaipur, State Bank of Mysore, State Bank of Travancore, State Bank of Patiala और स्टेट बैंक ऑफ हैदराबाद शामिल थे, जिनका एसबीआई में मर्ज कर दिया गया था। इसके साथ ही एसबीआई देश का सबसे बड़ा बैंक बन गया था। वहीं साल 2018 में तीन और बैंकों के विलय का ऐलान किया गया। इन तीन बैंकों में बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ देना बैंक और विजया बैंक का विलय कर दिया गया था। वहीं अब साल 2019 में सरकार ने कुछ और सरकारी बैंकों के विलय का ऐलान किया है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने ऐलान करते हुए बताया कि पंजाब नेशनल बैंक के साथ ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक का विलय होगा। इसके साथ ही पंजाब नेशनल बैंक देश का दूसरा सबसे बड़ा बैंक बन जाएगा। वहीं Union Bank of India, Andhra Bank और कॉर्पोरेशन बैंक का विलय होगा। इसके साथ ही यह पांचवा सबसे बड़ा बैंक बन जाएगा। वहीं इंडियन बैंक और इलाहाबाद बैंक का विलय होगा। इसके साथ ये सातवां सबसे बड़ा बैंक होगा। इसके अलावा केनरा बैंक का सिंडिकेट के साथ मर्ज होगा। देश में अब 12 पब्लिक सेक्टर के बैंक रह गए हैं। इससे पहले साल 2017 में पब्लिक सेक्टर के 27 बैंक थे। पिछले दो साल में पब्लिक सेक्टर बैंकों की संख्या 27 से घटकर 12 हो गई है। मर्जर के बाद पीएसयू बैंकों की संख्या 12 रह जाएगी। अब 12 बैंकों में सबसे पहला बैंक होगा Punjab National Bank plus United Bank plus Oriental Bank of Commerce, दूसरा होगा Canara bank plus Syndicate bank, तीसरा होगा इंडियन बैंक प्लस इलाहाबाद बैंक और चौथा होगा Bank of India plus Andhra Bank और कॉर्पोरेशन बैंक। पांचवा बैंक होगा बैंक ऑफ इंडिया, छठवां होगा बैंक ऑफ बड़ौदा, सातवां होगा बैंक ऑफ महाराष्ट्र, आठवां होगा सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, नौवां होगा इंडियन ओवरसीज बैंक और दसवां होगा पंजाब एंड सिंध बैंक, ग्यारहवां होगा भारतीय स्टेट बैंक और बारहवां होगा यूको बैंक। ऐसा ही वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा, वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप किसी भी सहायता सुझाव के लिए हमारे WhatsApp number seven four six four eight four eight double two पर जाकर व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। हम दोस्तों फिर हाजिर होंगे एक नई वीडियो नई जानकारी साथ। तक के लिए जय हिंद, जय Bharat. Thanks for watching, learn sabkuch.